So guys, uh, the visionary, the revolutionary, the Seth freaking Rollins is now in the finals of World Heavyweight Championship tournament, ठीक है ना। रॉलिंस जो है फाइनल्स के लिए क्वालिफाई हो चुके हैं। दरअसल आज जो है शो पे दो मैच हुए थे, तो देखो शो की शुरुआत हमें देखने को मिलती है कोडी रोड्स के साथ में, और कोडी रोड्स कहते हैं कि अब उन्हें जो है वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप के पीछे जाना है और BROCK LESNAR को उन्होंने हरा दिया है, ठीक है। और उसके बाद जो हमें ट्रिपल थ्रेट मैच देखने को मिलता है SETH ROLLINS, शिंसुके नाकामुरा और डेमियन प्रीस्ट का, जहाँ पर SETH ROLLINS ने नाकामुरा को पिन कर दिया है और उन्होंने विक्ट्री हासिल कर ली है। तो वो यहाँ से जो है सेमी मेन इवेंट में पहुंच चुके थे। फिर भाई एक और ट्रिपल थ्रेट मैच देखने को मिलता है CODY RHODES, FINN BALOR और मिज के बीच में। अब जहाँ पे ये होता है कि जैसे ही कोडी रोड्स जीतने चलते BROCK LESNAR की रिटर्न होती है, वो आके जो है अटैक कर देते, काफ़ी ब्रूटल, ब्रूटल अटैक किया और नाइट ऑफ चैंपियंस के लिए चैलेंज भी कर दिया। अब यहाँ से जब FINN BALOR जीत गए थे तो अब फाइनल्स में हमें देखने को मिला, मतलब मेन इवेंट में हमें देखने को मिला FINN BALOR versus SETH ROLLINS, एक कमाल का मैच। और वहाँ पे काफ़ी सारे काउंटर्स हुए थे और SETH ROLLINS ने एक अलग ही काम कर दिया, उन्होंने उल्टा स्टॉम्प लगा दिया, इन्वर्टेड स्टॉम्प लगा दिया, ठीक है ना। मतलब वैसे वो सर पे लगाते लेकिन ये उन्होंने मतलब छाती के आसपास लगा दिया था। और फिर उन्होंने अपना एक और स्टॉम्प लगाया और FINN BALOR को पिन कर दिया। SETH ROLLINS SETH ROLLINS चल रहा था पूरे शो के दौरान और SETH ROLLINS जो फाइनली फाइनल्स के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं नाइट ऑफ चैंपियंस में। अब देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा कि स्मैकडाउन से कौन क्वालिफाई होता है। बाकी जो वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप टूर्नामेंट है वो आज के मंडे नाइट रॉ के लिए खत्म हो चुका है। और साथ ही में जो CODY RHODES को भाई काफ़ी ब्रूटल है ना मारा था यहाँ पे, क्या नाम है, BROCK LESNAR ने, लेकिन CODY RHODES ने जो चैलेंज एक्सेप्ट कर लिया है तो कोडी और ब्रॉक का जो मैच है वो भी ऑफिशियल हो चुका है नाइट ऑफ चैंपियंस के लिए। तो ये जो है दो बड़ी चीज़ें हुई है आज के मंडे नाइट रॉ से। बैकी लिंच रिटर्न आ चुकी है और उन्होंने भाई ट्रिश स्ट्रेटस को जो है भगा दिया है रिंग से। तो अब ये भी हमें साफ साफ दिख रहा है कि ट्रिश स्ट्रेटस और बैकी लिंच की जो फ्यूड है वो कैरी फॉरवर्ड होने वाली है। रिया रिप्ली को चैलेंज करने आ गई है नटालिया, जो कि मेरे लिए सबसे ज़्यादा शॉकिंग बात है। अब मैं तो ये कहूँगा कि उस मैच को मंडे नाइट रॉ में करवा दो और रिया रिप्ली के लिए कोई और ओपोनेंट ढूंढ लो, ठीक है ना। तो यही कुछ है मेरे हिसाब से मंडे नाइट रॉ में। इसके अलावा एज सच जो काफ़ी कुछ बड़ी चीज़ें नहीं हुई थी, यही थे सबसे बड़ी चीज़ें और सबसे मेन सेगमेंट जो मैंने आपको बता दिए। अब बाकी आपको कैसा लगा है मंडे नाइट रॉ का एपिसोड या मुझे जरूर बताना। और हाँ, जॉनी गर्गानो की जो फैक्शन है वे वो भी जो रीयूनाइट हो चुकी है, ठीक है ना। बाकी फिलहाल इस वीडियो को लेते हैं थी, मैं मिलता हूँ किसी नए वीडियो किसी नए एपिसोड में। Take care.